दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपना चैनल indhinditech में। दोस्तों 1 मार्च 2021 से कुछ बैंकों की चार्जेस यहां पर बदल रहे हैं। कुछ बैंक जो है नया charge lagu कर रही है तो कुछ बैंक जो है यहां पर चार्जेस हटा रही है। आज की इस video में bank of Baroda, HDFC bank, Axis bank और icici bank और एसबीआई के बारे में बात करने वाले हैं। आप video के अंत तक बने रहिएगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं बैंक of Baroda के बारे में। bank of Baroda की तरफ से ट्वीट करके यह जानकारी दिया गया था कि जो देना बैंक का और विजया बैंक का पुराना वाला जो आईएफएससी कोड है वो डिसकंटिन्यू कर दिया जाएगा 1 मार्च 2021 से। उसके बाद आप लोगों को नया आईएफएससी कोड इस्तेमाल करना पड़ेगा विजया बैंक और देना बैंक के ब्रांचेस का, जो कि आप लोगों को इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने लिंक दे दिया है। उस पर क्लिक करके आप इस वेबसाइट पर आ जाओगे और यहां पर आप अपना स्टेट, सिटी और ब्रांच नेम से आईएफएससी कोड और micr code प्राप्त कर पाओगे नया वाला। जो कि पुराना वाला क्या है, नया वाला क्या है, यहाँ पर बता दिया जाएगा। इस प्रकार से आप काफ़ी आसानी से देख पाओगे। तो 1 मार्च 2021 से आपको नया वाला आईएफएससी कोड इस्तेमाल करना पड़ेगा विजया बैंक और देना बैंक का, और bank of Baroda का जो नया वाला आईएफएससी कोड आया है वही आपको जो है इस्तेमाल करना पड़ेगा मनी ट्रांसफर वगैरह के लिए। दूसरे नंबर में बात कर लेते हैं दोस्तों axis bank के बारे में। axis bank की तरफ से 1 मार्च 2021 से फ्री चेकबुक इश्यू किया जाएगा, फ्री डीडी इश्यू किया जाएगा। उसके बाद एसएमएस अलर्ट charge जो है फ्री कर दिया जाएगा और स्कीम कोड कन्वर्जन ये भी फ्री किया जाएगा, जो कि axis bank के करंट अकाउंट पर यह लागू होगा। आपको कोई भी एसएमएस अलर्ट charge उस पर देना नहीं पड़ेगा। जो डीडी इश्यू होगा वो भी फ्री होगा। चेकबुक का कोई भी charge आपको देना नहीं पड़ेगा, चेकबुक भी अब फ्री इश्यू होगा और स्कीम कोड कन्वर्सन जो है ये भी फ्री होगा। उसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं hdfc bank के बारे में। hdfc bank की तरफ से भी कुछ अपडेट आया है, जो कि सीनियर सिटीजन के लिए अपडेट आया है, जो कि यहाँ पर चेकबुक पर अपडेट दिया गया है। पहले 25 चेक लिप्स जो है पर फाइनेंशियल ईयर फ्री मिलता था। उसके बाद एडिशनल चेकबुक जो कि 25 लिप्स का होता था, इसका charge पचहत्तर रुपया पर चेकबुक पड़ता था। लेकिन यहाँ पर 1 मार्च 2021 से 25 चेकबुक लिप्स जो है पर फाइनेंशियल ईयर फ्री ही रहेंगे। लेकिन यहाँ पर एडिशनल चेक का जो charge है वो दो रुपया कर दिया गया है, जो कि आप देख सकते हैं। तो ये बदलाव आपको सीनियर सिटीजन अकाउंट पर देखने को मिलेगा। एडिशनल चेकबुक का charge मात्र दो रुपया अब जो है 1 मार्च 2021 से देना पड़ेगा। यहाँ पर पासबुक को लेकर बदलाव किया गया है। डुप्लीकेट पासबुक इंश्योरेंस charge जो है सौ रुपया था, लेकिन सीनियर सिटीजन के लिए अब जो है मात्र नब्बे रुपया लगेंगे। दस रुपया इसमें कम किया गया है, जो कि आप देख सकते हैं 1 मार्च 2021 से यहाँ पर मात्र नब्बे रुपया देना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर मैनेजर्स चेक या डिमांड ड्राफ्ट जो है कैंसिलेशन या फिर रीवैलिडेशन की charge लगती थी, जो कि आप लोग यहाँ पर देख पाओगे हंड्रेड रुपया लगता था।
इसे भी कम कर दिया गया है, अब नब्बे रुपया लगेगा। और पहले जो है यहाँ पर मैनेजर्स चेक या डिमांड ड्राफ्ट की कोई भी चार्ज नहीं था, सेम उसी प्रकार से यहाँ पर भी कोई भी चार्ज नहीं रहेगा। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर भी दस रुपया कम किया गया है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों icici bank के बारे में। icici bank की तरफ से भी अपडेट आया है, जो कि यहाँ पर एनआरआई अकाउंट को लेकर अपडेट आया है। icici bank के एनआरआई सेविंग अकाउंट पर अपडेट आया है, जो कि यहाँ पर ट्रांजैक्शंस को लेकर अपडेट किया गया। आप देख सकते हो मंथली फ्री जो है नंबर ऑफ ट्रांजैक्शंस चार, उसके बाद एनआरआई प्रो को सात, उसके बाद एनआरआई प्रीमिया के यहाँ पर दस के बाद यहाँ पर मंथली फ्री ट्रांजैक्शंस अमाउंट के बारे में बात करें तो दो लाख, पाँच लाख और पंद्रह लाख रुपए यहाँ पर मिलता था। उसके बाद यहाँ पर चार्जेस जो है इस प्रकार से लागू हो रहे हैं, जो कि आप देख लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर डेबिट कार्ड की एनुअल मेंटेनेंस चार्ज भी बढ़ाया गया है, जो कि यहाँ पर कार्ड टाइप बताया गया है। ICICI bank silver debit card जो कि यहाँ पर करंट में एक सौ निन्यानवे रुपया की चार्ज था, अब इसे बढ़ाकर दो सौ निन्यानवे रुपया कर दिया गया है, यानी कि एक सौ रुपया इस पर ज़्यादा बढ़ाया गया है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों एसबीआई के बारे में, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के बारे में। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के क्रेडिट कार्ड पर यहां पर नया चार्ज जोड़ा गया है। जैसा कि हम सभी को पता है कि एसबीआई की तरफ से या फिर किसी भी बैंक की तरफ से क्रेडिट कार्ड जारी किया जाता है, वहां पर लेट पेमेंट चार्ज लगता है। अगर हम लोग सही से सही समय पर पेमेंट नहीं करते हैं, कार्ड का बिल पेमेंट नहीं करते हैं, तो उसके बाद जो है चार्ज लग जाता है, late payment charge plus GST. तो वैसे तो ये लगता ही रहेगा, लेकिन यहाँ पर एक मार्च 2021 से एक एडिशनल लेट पेमेंट चार्ज जो है सौ रुपया जोड़ा गया है। यदि आप जो है दो महीने का मिनिमम अमाउंट ड्यू को पेमेंट नहीं करते हैं तो एडिशनल सौ रुपया आपसे लिया जाएगा, जो कि लेट पेमेंट चार्ज आपको जिस तरह से लिया जाता है उस तरह से तो लिया ही जाएगा, प्लस उसमें जीएसटी भी लिया जाएगा, लेकिन एक्स्ट्रा के रूप में सौ रुपया और लिया जाएगा, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगर आप दो महीने की यानी कि दो साइकिल की आप जो है मिनिमम ड्यू अमाउंट को पेमेंट नहीं करते हैं तो हंड्रेड रुपया आपसे एक्स्ट्रा चार्ज किया जाएगा। अगर आपको इस चार्ज से बचना है तो आप अपना मिनिमम ड्यू को क्लियर रखें तो बेटर रहेगा। जो भी आउटस्टैंडिंग बैलेंस होती है उस पर हम सभी को पता है कि लेट पेमेंट चार्ज लगती है, प्लस जीएसटी भी लगती है, तो यहाँ पर एक सौ रुपया और जो है एक्स्ट्रा लगेगा अगर दो साइकिल तक आप जो है पेमेंट नहीं करते हैं। तो यहाँ पर एसबीआई के बारे में भी बता दिया, icici bank के बारे में भी बता दिया, बैंक of Baroda के बारे में भी बता दिया, hdfc bank और axis bank के बारे में भी बता दिया। आशा करेंगे कि आप लोगों को यह वीडियो और अपडेट पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और इसी प्रकार के वीडियो प्राप्ति के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों फिर एक नए वीडियो में, हमें दीजिए इजाजत, तब तक के लिए गुड बाय।